Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। अभी मैं क्या कर रही हूँ चांदनी?
आप जाने की तैयारी कर रही हैं, आप हम लोगों को छोड़कर जा रही हैं।
मैं जा रही हूँ चांदनी को छोड़ के, मम्मी सबको छोड़ के जा रही हूँ मैं। और आ, मतलब अब चांदनी को मन नहीं लगेगा, मम्मी को भी मन नहीं लगेगा।
हम्म।
मम्मी यहाँ पे बैठ के मुझसे बात कर रही है, चंदन भी जा रहा है मेरे साथ। मैं और चंदन हम दोनों जा रहे हैं।
हम्म। चंदन छोड़ने जा रहा है।
अभी मैं पैकिंग कर रही हूँ, अपने कपड़े रख रही हूँ और चंदन का कपड़े रख रही हूँ। तो चांदनी तुम्हारा मन लगेगा मैं जा रही हूँ तो?
हम्म। नहीं, बिल्कुल भी मन नहीं लगेगा।
तो कैसे रहोगी तुम?
अकेले रह लूँगी कैसे भी।
मन लग जाएगा।
नहीं।
दीदी नहीं जाए?
हाँ, नहीं जाए।
चांदनी का बस चले तो चांदनी मुझे कभी भी ना भेजे, क्योंकि उसका मन ही नहीं लगता है। कुछ कपड़े मैं अपने रख ली हूँ चंदन के बैग में और हम लोग जा रहे हैं अब। और देखिए अब हम लोग कितने दिन बाद आते हैं।
हम्म।
तो अभी पैकिंग कर रही हूँ, यहाँ पे मम्मी भी बैठी हुई हैं और चंदन भी अपने तैयारी में है, तैयार हो चुका है। और लड़कियों को तैयार होने में ज़्यादा टाइम लग जाता है, लड़कों को तैयार होने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता, लेकिन लड़कियों को तैयार होने में ज़्यादा टाइम लगता है ना चांदनी?
हम्म।
तो अभी मैं मतलब मैं तो सुबह से ही नहा धो के तैयार थी, लेकिन ये था ना कि मैं कपड़े वपड़े पैक नहीं करी थी ये सब, तो यही सब मैं चंदन के बैग में रख रही हूँ। अभी पैकिंग मतलब थोड़ा बहुत हो ही गया है। चांदनी इधर साइड में खड़ी होकर बात कर रही है। क्या क्या बोल रही हो चांदनी तुम?
याद नहीं है।
याद नहीं है। अभी हम लोग के यहाँ नई नई भाभी आई हुई है, जैसा कि आप लोग देख ही रहे हैं आजकल, लेकिन भाभी को छोड़ के मुझे जाना पड़ रहा है। एक्चुअली भाभी बोली है भागो यहाँ से, मेरे घर से जाओ।
हम्म। अब चाहिए।
हाँ, कितना दिन रहोगी अब जाओ तुम, है ना?
हाँ।
और बहुत सारे लोग कमेंट में मुझसे पूछ भी रहे हैं कि रवीना यहीं रहोगी क्या, ससुराल नहीं जाओगी क्या? जल्द ही बताऊंगी आप लोग को कि ससुराल जाना है नहीं जाना है, कब तक यहाँ रहूँगी, क्या करूँगी, सब कुछ बताने वाली हूँ आप लोग को जल्दी ही।
हम्म।
मतलब मुझे ये नहीं समझ में आता है ना, ससुराल कितना दिन रहो तो मतलब कोई नहीं पूछता है कि मायके नहीं जाओगी क्या।
मायके कब जाओगी?
हाँ, लेकिन जब मायके में रह जाओ ना कुछ दिन, सब लोग पूछने लगते हैं ससुराल नहीं जाओगी क्या।
ससुराल कब जाओगी?
मतलब कि दुनिया की कैसी रीत है, मैं आप लोगों से शिकायत नहीं कर रही हूँ, हर लोग यही पूछते हैं, लेकिन मैं ये सोचती हूँ ना कि मतलब दुनिया की कैसी रीत है कि लड़कियाँ अगर शादी के बाद अपने मायके थोड़े दिन रुक जाए तो सब लोग पूछने लगते हैं कि कब जाओगे ससुराल, लेकिन ससुराल में हम सालों रहते हैं ना, फिर भी कोई नहीं पूछता है कि कब मायके जाओगे।
कब मायके जाओगी?
हाँ, कोई बात नहीं, सबका अपना अपना वो होता है।
हम्म।
अभी मैं यहाँ पर कंघी वंघी कर चुकी हूँ। आज ही मैंने हेयर वॉश किया था, तो आज मैंने लीवॉन का सीरम लगाया है। मतलब जब भी हेयर वॉश करती हूँ तो सीरम लगाती हूँ ताकि बाल फ्रिजी ना हो। और कंघी कर रही हूँ अभी, पैकिंग वैकिंग जो करना था वो वो सब कुछ मैं कर चुकी हूँ। मम्मी यहाँ पे बैठ के मुझे देख रही हैं, मम्मी को भी मन नहीं लगेगा मैं चली जाऊँगी तो। चांदनी यहाँ पे आलता लगाने वाली थी मुझे, लेकिन मैं जूते पहन रही हूँ तो इसीलिए मैंने मना कर दिया कि नहीं मैं जूता पहन रही हूँ ना तो तुम आलता मत लगाओ।
मैं कहीं भी जाती हूँ ना तो मम्मी और चांदनी मिलके आलता लगा देती हैं लोग। मम्मी डेली आलता लगाती हैं अपने पैरों में, इसलिए मम्मी चाहती हैं कि मेरी बेटी बहू भी डेली आलता लगाए।
इसीलिए।
लेकिन मैं उतना नहीं लगाती हूँ कभी कभी लगाती हूँ मैं।
हम्म।
तो जूते पहन रही थी तो मैंने मना कर दिया चांदनी को कि छोड़ दो, क्योंकि तुरंत गीला गीला फिर पैर में जूता आ जाता तो अच्छा नहीं लगता। मम्मी बोल रही थी चांदनी को कि जूता जूता पहन रही है तो क्या आलता लगा दो ना। भाभी इधर साइड में खड़ी हैं कैमरा के पीछे।
हम्म।
और पता नहीं चांदनी का मन लगेगा कि नहीं लगेगा, मैं जा रही हूँ तो। लगेगा मन तुम्हारा चांदनी?
नहीं।
तो क्या करोगी? कहेगी, दीदी चली गई, दीदी चली गई, खूब नाचेगी।
हम
अभी मैं यहाँ पे तैयार हो चुकी हूँ, मम्मी पापा लोग यहीं पे खड़े हैं, चंदन तैयार है अपना बैग लेके और अब हम लोग निकलने ही वाले हैं।
नहीं।
जाते जाते टाइम भी मैं कंघी कर ले रही हूँ <laughs> कि मेरा बाल ना ख़राब हो जाए।
हम्म।
और बस अब हो गया तैयारी। अब मैं निकल रही हूँ, शाम के टाइम जा रही हूँ।
हम्म।
कुछ पैसे वैसे अपना देख ले रही हूँ। पैसे दे रही हूँ चंदन को निकाल के मिठाई लाने के लिए कि मिठाई ले लेना यहीं से, हमारे गाँव से ही, क्योंकि हम लोग के गाँव में बहुत अच्छा मिठाई मिलता है इसीलिए।
हम्म।
मतलब हम लोग के गाँव में चौक है तो चौक पे बहुत अच्छा मिठाई मिलता है।
अच्छा मिठाई मिलता है।
बहुत मतलब बहुत लोगों का फेवरेट होता है तो इसीलिए हम लोग चौक पर से ही मिठाई लेके जाते हैं, कहीं जाना होता है तो। तैयार हो चुकी हूँ मैं, मैंने भी अपना बैग ले लिया है, जैकेट पहन लिया है क्योंकि बहुत ज़्यादा ठंडी है अभी। और चंदन भी अपना जैकेट वैकेट पहन के तैयार है। मैं एक बार फिर से चेक कर ले रही हूँ कि चार्जर वगैरह रखी हूँ कि नहीं, पावर बैंक वगैरह रखी हूँ कि नहीं। तो सब कुछ मैंने चेक कर लिया है, सब कुछ रख ली हूँ। और मम्मी पापा लोग इधर बैठ के याद दिला रहे हैं कि सब कुछ अपना रख लो। और बस अब मैं निकल रही हूँ घर से।
हम्म।
घर से निकलने के पहले सब कुछ चेक कर लेना चाहिए। कभी कभी क्या होता है ना कि हड़बड़ी में हम निकल जाते हैं और कुछ इम्पोर्टेंट चीज़ जो होती है वो छूट जाता है घर पे ही, तो फिर दिक्कत हो जाती है।
छूट जाता है।
अभी मैं यहाँ भगवान जी को प्रणाम कर रही हूँ, भाभी इधर हैं और भाभी जाते टाइम मुझे पानी लेके आने वाली हैं देने के लिए।
हम्म।
मैं दादी को इधर प्रणाम कर रही हूँ और मुझे थोड़ा सा प्यास लगी थी तो मैंने चांदनी को कहा कि पानी ला दो चांदनी एक गिलास, तो भाभी बोली कि मैं लेके आ रही हूँ।
हम्म।
तो भाभी पानी लेके आई हैं मेरे लिए और मैं पानी पी रही हूँ अभी। भाभी के हाथ का पानी बहुत मज़ा आ रहा ना चांदनी।
हम्म।
वैसे मुझे अच्छा नहीं लगता है लेकिन क्या करें, अब भाभी दे दी थी तो मना भी नहीं कर सकते थे।
हम्म।
और फिर मम्मी को प्रणाम कर रही हूँ मैं, सबको प्रणाम करके हँसी खुशी बस भाभी को प्रणाम करी और हँसी खुशी अब निकल रही हूँ घर से। बाय बाय चांदनी,
हम्म बाय बाय।
आऊँगी फिर, ठीक?
हाँ।
तब तक तुम ऐश मौज कर लेना, दीदी नहीं रहेगी तो। तो अभी मैं घर से निकल चुकी हूँ और अभी मैं जा रही हूँ बाबा को प्रणाम करने के लिए द्वार पर।
हम्म।
यहाँ पे फिर से मैं एक बार सामान चेक कर रही हूँ। मम्मी पापा बोल रहे हैं देख लो कुछ छोटा तो नहीं।
हम्म।
पापा को प्रणाम कर रही हूँ, अब जा रही हूँ द्वार पे बाबा को प्रणाम करने के लिए।
और उसके बाद पता नहीं फिर कब आऊँगी कब आऊँगी चांदनी?
हम्म। तुरंत।
जल्दी ही आऊँगी।
हम्म।
बाबा द्वार पे है नहीं, बाबा बाथरूम गए हैं तो हमारा <laughs> लेट हो रहा था। ट्रेन मतलब टाइम पे है तो इसी वजह से हम लोग फिर हड़बड़ी में भाग रहे हैं।
हम्म।
पापा बोल रहे हैं कि प्रणाम करने के चक्कर में ही तुम्हारा लेट हो जाएगा, ट्रेन छूट जाएगा तुम्हारा।
ट्रेन न छूट जाए। हाँ।
तो इसीलिए अब हम लोग निकल रहे हैं, मैं, चंदन, दोनों लोग, दोनों भाई बहन जा रहे हैं।
चल।
और कहाँ जा रहे हैं हम लोग तो मैं आप लोग को अभी बताने वाली हूँ, थोड़ी देर रुकिए आप लोग, थोड़ा सा सस्पेंस बनाए रखिए, है ना चंदनी?
हम्म। ताका लगता नहीं है। हम्म हम्म।
वैसे पता है मेरा ये आदत है ना कि कुछ भी मैं सस्पेंस बना ही नहीं पाती हूँ।
ताका। ताका ना।
मैं बार बार मुड़ मुड़ के देख रही हूँ चांदनी को। चांदनी को ये लग रहा है दीदी जा रही है, अब मेरा मन नहीं लगेगा, है ना चांदनी?
हम्म।
चांदनी का बस चले तो मुझे अपने पास रखे हमेशा ज़िंदगी भर, और मेरा बस चले तो मैं चांदनी को अपने पास रखूँ।
हाँ हाँ।
बट बट प्रॉब्लम यह है कि मेरा तो कोई देवर भी नहीं है, तो कहाँ रखूँगी। <laughs> चांदनी अब घर जा रही है, मैं जा रही हूँ। खुश रहो, बाय, जल्दी मिलेंगे, ठीक। हैप्पी न्यू ईयर बीरू। चली गई चांदनी, मैं और चंदन अभी जा रहे हैं। तो गाइज अभी मैं और चंदन दोनों लोग आ चुके हैं चौक पे, और यहाँ पे हम लोग मिठाई ले रहे हैं। और हम लोग कहाँ जा रहे हैं ये बता दे रही हूँ मैं आप लोग को। तो मैं जा रही हूँ एग्ज़ाम देने के लिए बुआ के घर, मतलब पटना में मेरा एग्ज़ाम का सेंटर है, तो मैं वहीं पे जा रही हूँ पटना ही। और मेरी बुआ का घर है दानापुर में, पटना के पास ही, तो वहीं पे हम लोग रुकेंगे। तो बुआ के घर जा रही हूँ मैं, इसलिए मिठाई ले ले रही हूँ। दो दो बुआ है मेरी पटना में, दोनों बुआ के घर हम लोग रुकेंगे। तो अभी मैं यहाँ पे मतलब अपने चौक, अपने मार्केट, मतलब अपने गांव के मार्केट से ही मिठाई ले ले रही हूँ। यहाँ पे हम लोग काला जामुन ले रहे हैं, क्रीम वाला काला जामुन दोनों बुआ के लिए। और बस अब हम लोग ऑटो में बैठ के और स्टेशन पहुँचने ही वाले हैं। दो मिनट में हम लोग ऑटो में बैठ के फिर स्टेशन पहुँच जाते हैं। ई रिक्शा में बैठे हैं हम लोग। स्टेशन हम लोग के घर से बस पाँच किलोमीटर ही है, तो मतलब पाँच से दस मिनट लगता है। और अभी हम लोग आ चुके हैं स्टेशन। यहाँ पे अब हम लोग मतलब चंदन आगे के चल रहा है मिठाई लेके, और मैं पीछे पीछे चल रही हूँ। और मतलब पता है कभी कभी मज़ा आता है ना कहीं घूमने जाओ तो। तो एग्ज़ाम है कल, मेरा एग्ज़ाम नहीं परसों एग्ज़ाम है, एक दिन पहले ही मैं जा रही हूँ, क्योंकि बुआ कब से फ़ोन करके बोल रही थी कि आना मेरे घर, आना मेरा घर। तो मैं बोली थी कि ठीक है आऊँगी। भैया की शादी में भी खूब बोली थी बुआ, और बुआ की बहू लोग यानी कि हमारी भाभी लोग भी आई थी, तो वो लोग भी बोली थी कि आना रवीना मेरे घर। तो हम लोग पहुँच चुके हैं कुल्हरिया स्टेशन। बुआ और भाभी बहुत बुला रही थी लोग, तो मैं सोच रही थी कि ठीक है शादी वादी हो जाएगा, अच्छे से सब कुछ हो जाएगा ना। तो एग्ज़ाम तो है ही पटना में, तो मैं बुआ के घर ही रुक जाऊंगी। पटना में हमारे बहुत रिश्तेदार हैं, मतलब हम लोग, मतलब मेरे मायके वाले, मतलब हम लोग सिर्फ आरा में हैं, लेकिन ज़्यादातर रिश्तेदार जो है ना वो सब लोग हमारे पटना में ही हैं। तो इसीलिए तो अभी हम लोग स्टेशन आ चुके हैं। ये हमारे आ, सबसे पास वाला स्टेशन है। वैसे तो आरा स्टेशन पड़ता है हम लोग का, लेकिन ये कुल्हरिया स्टेशन जब हम लोग को पटना जाना होता है ना तो हम लोग कुल्हरिया स्टेशन ही आते हैं। तो यहाँ से ट्रेन पकड़ते हैं हम लोग, यहाँ से फिर आप आरा पटना कहीं भी जाना हो तो जा सकते हैं। तो ये हमारे घर के पास वाला स्टेशन है और थोड़ा दूर वाला स्टेशन पड़ता है आरा, जो कि दस किलोमीटर है और कुल्हरिया पाँच किलोमीटर ही है। तो जैसे कि जो लोकल ट्रेन होती है ना वो कुल्हरिया में रुकती है, लेकिन एक्सप्रेस ट्रेन कुल्हरिया में नहीं रुकती है। तो लोकल ट्रेन पकड़ना होता है तो हम लोग कुल्हरिया स्टेशन आते हैं और जब एक्सप्रेस ट्रेन पकड़नी होती है तो फिर हम लोग आरा जाते हैं। तो अभी हम लोग पहुंच चुके हैं कुल्हरिया स्टेशन। अभी हम लोग जा रहे हैं टिकट लेने के लिए। पैसेंजर लोकल ट्रेन से ही जाना है हम लोग को और कुल्हरिया से पटना पहुंचने में लगभग एक घंटे लगते हैं। तो हम लोग आ चुके हैं स्टेशन और ट्रेन की टाइमिंग जो है वो ढाई बजे का है। तो देखते हैं कि ट्रेन टाइम पे आती है कि नहीं। वैसे तो नेट पे चंदन सर्च करके देख रहा है ना तो लेट दिखा रही है ट्रेन, बट देखते हैं कितने बजे तक आती है। अभी हम लोग यहाँ पर टिकट ले ले रहे हैं, ऑफलाइन टिकट, और फिर हम लोग वेट करेंगे दोनों भाई बहन। यहाँ पे चंदन टिकट ले रहा है और पता है मैं कैमरा लेके शूट कर रही हूँ ना, सब लोग मुझे ऐसे देख रहे हैं ना जैसे मैं कोई मतलब फॉरेनर हूँ, मैं फ़ॉरेन से आई हूँ। तो अजीब लगता है थोड़ा थोड़ा। एक्चुअली इधर गांव में कोई व्लॉगिंग नहीं करता है ना, तो इस वजह से सबको लगता है कि ये क्या कर रही है लड़की। तो अभी हम लोग टिकट लेके यहाँ पे खड़े हो चुके हैं, थोड़ा देर इंतज़ार कर रहे हैं, देखते हैं ट्रेन कब आएगी। चंदन बार बार फ़ोन में देख रहा है कि ट्रेन कब आएगी, कहाँ है। और देखिए स्टेशन पे एकदम मतलब सुनसान पड़ा हुआ है, कुछ लोग हैं लेकिन कोविड की वजह से अब शायद ज़्यादा लोग भीड़ भाड़ नहीं करते हैं। पहले जब मैं क्लास करने के लिए जाती थी ना तो बहुत भीड़ रहता था स्टेशन पर, लेकिन अब उतना भीड़ नहीं रहता है। यहाँ पे मैं बैठ के बस वेट कर रही हूँ। एक्चुअली हुआ क्या है कि मेरा ईयरफोन जो है वो चंदन ले लिया है, चुरा लिया है, तो मैं ईयरफोन देख भी नहीं पा रही हूँ फ़ोन में कुछ भी। तो ऐसे ही बैठी हुई हूँ सैड होके, ट्रेन का इंतज़ार कर रही हूँ कि देखिए कब आती है ट्रेन और कब हम लोग जाएंगे पटना। शाम होने लगी है, साढ़े तीन हो चुका है, लेकिन अभी तक ट्रेन आई नहीं है। और आजकल ना तुरंत एकदम शाम हो जाती है, धूप उतना अच्छा से निकलता भी नहीं है, इस वजह से भी ऐसा लगता है जैसे शाम होने लगी है। देखिए सूरज भगवान दिख ही नहीं रहे हैं। चंदन भी इधर बैठ के इंतज़ार कर रहा है। एक नंबर का चोर है ये, मेरा ईयरफोन चुरा लिया है और ईयरफोन लगा के अपना गाना सुन रहा है। और मैं बेकार में ऐसे ही बैठी हुई हूँ। मन तो कर रहा था कि मार के छीन लूँ, लेकिन फिर सोची कि छोड़ो जाने दो, भाई है, छोटा भाई है, रहने दो, तो इसीलिए मैंने छोड़ दिया। और अब हम लोग इंतज़ार कर रहे हैं। इंतज़ार की घड़ी अब लगभग लगभग ख़त्म ही होने वाली है, क्योंकि लगभग दस पंद्रह मिनट में हमारी ट्रेन आ जाएगी। यहाँ पे बहुत सारे लोग हैं जो कब से इंतज़ार कर रहे हैं। बहुत सारे लोगों को काम भी होता है ना, अपना ज़रूरी काम होता है, तो उनको दिक्कत लगता है कि ट्रेन लेट हो रही है। हम लोग को तो वैसे बुआ के घर जाना है तो उतना कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि मेरा एग्ज़ाम परसों है, एक दिन पहले ही मैं निकल गई हूँ, तो कोई बात नहीं है, थोड़ा सा हम लोग इंतज़ार भी कर सकते हैं। वैसे भी मैं बहुत टाइम बाद ट्रेन का इंतज़ार कर रही हूँ।
जब लखनऊ से आती हूँ अपने मायके, अपने ससुराल से तो मतलब ये होता है ना कि घर से हम लोग टाइम देख के ही निकलते हैं कि कितने बजे ट्रेन है तो उतना ज़्यादा इंतज़ार नहीं करने पड़ता है। लेकिन आज भी हम लोग टाइम देख के ही निकले थे, लेकिन पापा बोले कि चले जाओ, क्या पता ट्रेन टाइम पे आ जाएगी। तो फिर हम लोग आ गए और ये देखिए हमारी ट्रेन आ चुकी है, मज़ा आ रहा है देख के। तो अब हम लोग ट्रेन में बैठेंगे मतलब ये लोकल ट्रेन है, पैसेंजर ट्रेन है। अब हम लोग लोकल ट्रेन में बैठेंगे और उसके बाद जाएँगे बुआ के घर और कल नहीं परसों मेरा एग्ज़ाम है। बहुत टाइम बाद मैं लोकल ट्रेन में बैठने वाली हूँ, मुझे बहुत खुशी हो रही है, बहुत ज़्यादा खुशी हो रही है। क्योंकि मुझे मतलब ट्रेन में सफ़र करना बहुत अच्छा लगता है मतलब थोड़ा देर के लिए, बहुत ज़्यादा नहीं। अब जैसे लखनऊ जाना होता है तो वो बहुत दूर का हो जाता है, जैसे एक दो घंटा वाला सफ़र मुझे अच्छा लगता है। तो अब मैं बुआ के घर पहुँचूँगी, फिर आप लोग से मिलूँगी। आज का व्लॉग लंबा हो गया तो यहीं पे ख़त्म करते हैं। ट्रेन में मैं बैठ जाती हूँ। आज के लिए बस इतना ही। Bye take care and जय हिंद, जय भारत।
जय हिंद, जय भारत।